हेलो फ्रेंड्स, आज मेरे पास बजाज की सिटी 110 एक्स बाइक आई है, जो कि बी एस सिक्स बाइक है। इसमें चाबी ऑन करने के बाद, स्टार्ट करने के बाद headlight ऑन नहीं हो रही है। मैं आपको दिखाता हूँ चाबी ऑन करके। यहाँ पे हम बाइक का सेल्फ लगाएंगे और headlight की स्विच को भी ऑन करेंगे। आप देख सकते हैं हमने headlight की स्विच को भी ऑन कर लिया, फिर भी headlight का बल्ब नहीं जल रहा है। आप वीडियो में देख सकते हैं यहाँ पे headlight का बल्ब नहीं चालू हो रहा है। फ्रेंड्स, आप वीडियो में देख सकते हैं headlight की स्विच ऑन करने के बाद भी headlight नहीं जल रही है और हाई बीम और लो बीम करने पे भी headlight नहीं जल रही है। अब मैं आपको इसका सॉल्यूशन दिखाता हूँ कि इसको आपको कैसे ठीक करना है। फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको लेफ्ट साइड का साइड पैनल ओपन कर लेना है। बाद में आपको यहाँ पे दो पंद्रह एम्पियर और एक दस एम्पियर का दो फ्यूज़ दिए होंगे, उसको आपको चेक करना है। सबसे पहले हमने पंद्रह एम्पियर का फ्यूज़ निकाल लेता हूँ मैं। आप वीडियो में देख सकते हैं ये पंद्रह एम्पियर का फ्यूज़ है, जो कि ठीक ठाक है, वो ख़राब नहीं हुआ है, कटा हुआ नहीं है। बाद में आपको दूसरा फ्यूज़ दिखाता हूँ। आप देख सकते हैं ये फ्यूज़ बीच में से जल चुका है, आपको वीडियो में दिखाई दे रहा होगा, इसलिए headlight नहीं जल रही थी। फ्रेंड्स, अब मैं आपको इसमें नया फ्यूज़ लगा के दिखाऊंगा। फ्रेंड्स, आप वीडियो में देख सकते हैं दस एम्पियर का इसमें हम नया वाला फ्यूज़ लगा देंगे। फ्रेंड्स, अगर आपकी बाइक में भी headlight नहीं काम कर रही है, बी एस सिक्स बाइक है सिटी एक सौ दस, तो आपको अपनी बाइक में फ्यूज़ चेक करने हैं। अब मैं आपको चाबी ऑन करके headlight ऑन करके दिखाता हूँ। आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, headlight की रोशनी कैसे एकदम से दिखाई दे रही है। हाई बीम और लो बीम भी कैसे एकदम से काम कर रहा है और यहाँ पे headlight भी स्विच ऑन ऑफ करने पे काम कर रही है। फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं ये headlight कैसे काम कर रही है। फ्रेंड्स, अगर आपके पास भी बजाज की सिटी एक सौ दस एक्स बाइक कभी आती है, उसमें headlight या फिर मीटर की लाइट या फिर हॉर्न नहीं बजता है, तो आपको एक बार फ्यूज़ ज़रूर चेक करने हैं, क्योंकि फ्यूज़ उड़ जाने की वजह से ये सब काम नहीं करता। इसलिए फ्रेंड्स, आपके पास भी कभी ऐसी प्रॉब्लम आए तब आपको एक बार फ्यूज़ ज़रूर चेक करना चाहिए। और फ्रेंड्स, आप मेरे चैनल पे नए आए हो और आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना, क्योंकि मैं अपने चैनल पे बाइक के रिलेटिव ऐसी वीडियो अपलोड करता रहता हूँ, जिससे आपको कई प्रकार की नॉलेज मिलती रहे।